हेलो दोस्तों, मैं हूं शिवानी और स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। तो आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूं एकदम हेल्दी और टेस्टी सोयाबीन के कबाब की रेसिपी। सोयाबीन का कबाब खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और उसके साथ साथ हेल्दी भी होता है। तो आप लोग भी soyabean ke kabab की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके Bell icon को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। soyabean kabab बनाने के लिए यहाँ पे हम डेढ़ कटोरी सोयाबीन ले लिए थे। उसको हम 15 मिनट के लिए पानी में अच्छे से भिगो के छोड़ दिए थे गर्म पानी में। और उसका जब 15 मिनट हो गया तो पानी में से अच्छे से हम सोयाबीन को निचोड़ के निकाल लिए हैं। और आप देख सकते हैं सोयाबीन जो है काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। और उसके बाद यहाँ पे हम ले लिए एक कटोरी चने का दाल। चने के दाल को हम एक घंटे के लिए पानी में भिगो के छोड़ दिए थे। उसके बाद पानी में से निकाल लिए हैं। उसका थोड़ा सा ले लिए हैं धनिया पत्ता, 10 से 12 लहसुन की कली, 3 हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। तो अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से पीसेंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, ग्राइंडिंग जार ले लेंगे। तो ग्राइंडिंग जार में सबसे पहले हम अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और धनिया पत्ता को डाल के पीसेंगे। उसके बाद चने के दाल को डाल के पीस लेंगे और उसके बाद सोयाबीन को डालेंगे। तो सबसे पहले इन सभी चीज़ों को दरदरा पीसना है, एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, बस सभी चीज़ों को डाल के दरदरा पीस के और उसके बाद एक बाउल में निकाल लेंगे। तो चलिए सभी चीज़ों को पहले हम पीस लेते हैं, बिना पानी का ही पीसना है। तो ये देखिए दोस्तों, सभी चीज़ों को हम अच्छे से दरदरा पीस लिए हैं। आप देख सकते हैं सोया बड़ी भी जो है वो एकदम दरदरा उसको हम पीसे हैं, पेस्ट नहीं बनाना है किसी भी चीज़ का। तो चलिए अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में हम यहाँ पे ले रहे हैं एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच Chilli flakes, क्योंकि हरी मिर्च जो है मेरे पास वो तीखी वाली नहीं है, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा Chilli flakes का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब हम यहाँ पे बाइंडिंग के लिए डालेंगे 4 चम्मच बेसन। तो पहले 4 चम्मच ही डालना है, अगर ज़रूरत लगेगा तो फिर हम ज़्यादा डालेंगे, लेकिन पहले 4 चम्मच डाल के अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो बेसन डालने के बाद नमक डाल देते तो 1 चम्मच हम नमक इसमें डाल रहे हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और अब हम इसमें 2 चम्मच नींबू का रस डाल देंगे ताकि ये टेस्टी और चटपटा बने। आप नींबू की रस के जगह पे यहाँ पे आमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सबसे पहले सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अगर ज़रूरत लगेगा तो और बेसन डालेंगे, नहीं तो नहीं डालेंगे। तो हाथों की मदद से सभी चीज़ों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। तो सभी चीज़ों को मिक्स कर लिए हैं, पर थोड़ा सा और इसमें बेसन जाएगा। तो यहाँ पे 3 चम्मच मेरे पास और बेसन बचा हुआ था, तो वो भी हम इसमें डाल देते हैं। अब इसमें बेसन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो टोटल इसमें आधा कटोरी बेसन का इस्तेमाल हुआ है। तो बेसन डाल के अब सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अब इसमें कुछ भी नहीं ऐड करना है। तो अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से हाथों से मिक्स कर देते हैं। तो सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर दी हैं। आप देख सकते हैं कबाब का जो मिक्सचर है वो रेडी है। तो अब हम हाथों को साफ़ कर लेते हैं और इसका कबाब बना लेते हैं। तो उसके लिए एक प्लेट ले लिए हैं और हाथों को अच्छे से पानी से साफ़ कर लिए हैं। अब हम इसमें से छोटा सा हिस्सा लेंगे थोड़ा सा इस मिक्सचर में से और इसको गोल गोल करते हुए कबाब की तरह बना लेंगे। आप इसमें कोई भी शेप अपने मनपसंद शेप इसमें डाल सकते हैं। हम इसको गोल गोल बना रहे हैं इस तरीके से। ये देखिए गोल गोल चपता चपता।
तो इस तरीके से गोल गोल करके थोड़ा सा इस पर इसको फ्लैट कर देंगे इस तरीके से, और साइड से थोड़ा सा इसमें इसको हम सेट कर देंगे ता, ताकि साइड से ये जो है वो फटे नहीं। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों एक जो कबाब है वो रेडी है। तो चलिए अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से इस मिक्सचर से हम सभी कबाब को बना लेते हैं, ढेर सारा कबाब बना लेते हैं और उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। बहुत ही आसान है, ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगा, बस थोड़ा सा इसमें लोई की तरह जितना बड़ा रोटी का लोई लेते हैं बस उतना ही बड़ा लेना है, उसको गोल गोल करके इस तरीके से चपटा बना देना है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों दूसरा कबाब भी रेडी है। तो चलिए इसको भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं और बचे हुए मिक्सचर से भी हम ढेर सारा कबाब बना लेते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हम सभी मिक्सचर से ढेर सारा कबाब बना लिए हैं। तो चलिए अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो इसको हम डीप फ्राई नहीं करेंगे, सेलो फ्राई करेंगे। तो कबाब को फ्राई करने के लिए तेल को हम पहले ही से गर्म होने के लिए डाल दिए थे। आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर हम इसको हेल्दी बना रहे हैं इसलिए इसको हम सेलो फ्राई ही कर रहे हैं। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस के फ्लेम को लो कर देना और उसके बाद तेल में हम एक एक करके कबाब डाल देंगे। जितना पैन में अटेगा उतना कबाब हम इस पैन में डाल देंगे, उसको फ्राई करेंगे। ये देखिए पैन में डाल दिए हैं। अब हम इसको एक तरफ से अच्छे से फ्राई होने देंगे मीडियम फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसको पलटेंगे। तो एक तरफ से अच्छे से इसको फ्राई होने देते हैं। तो एक तरफ से हम दो मिनट के लिए फ्राई कर लिए हैं लो टू मीडियम फ्लेम पे। अब हम सभी कबाब को एक एक करके पलट देते हैं ताकि दूसरे तरफ से भी अच्छे से फ्राई हो सके। और इस कबाब को बनाने में आपको ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं होगा, इतना तेल में ही सभी कबाब फ्राई हो जाएंगे। तो चलिए एक एक करके सभी कबाब को हम अच्छे से पलट देते हैं। और आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है एक तरफ से, तो दूसरे तरफ से भी ऐसा ही कलर लाना है और दो तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करना है। तो एक बैच को फ्राई होने में आपको पाँच मिनट लग जाएगा। अलट पलट के हम दोनों तरफ से इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए एक तरफ से पलट दिए, तो चलिए दोनों तरफ से हम इसको अच्छे से अलट पलट के फ्राई कर लेते हैं, तब हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों सोयाबीन का जो कबाब है वो बन चुका है। आप देख सकते हैं दोनों तरफ से ये अच्छे से फ्राई हो चुका है और कलर भी काफ़ी अच्छा आ चुका है। सो तो आप देख ही सकते हैं। तो चलिए अब इन सभी soyabean ke kabab को एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बचे हुए कबाब को भी हम इसी तेल में डाल के और फ्राई करेंगे। तो, तो हम आपको नज़दीक से दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों काफ़ी अच्छा कलर भी आया, खाने में तो पूछिए ही मत कितना ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। तो चलिए सभी को प्लेट में निकाल लेते हैं। तो सभी फ्राई किए हुए कबाब को हम प्लेट में निकाल लिए। अब हम बचे हुए कबाब को भी इसी पैन में डाल के अच्छे से फ्राई कर लेते हैं और उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो सभी soyabean kabab को हम फ्राई कर लिए हैं और इस soyabean kabab को हम सर्व कर रहे हैं तीखी चटपटी हरी चटनी के साथ। इसके साइड में रख देंगे कटा हुआ नींबू, क्योंकि नींबू तो कबाब के साथ काफ़ी अच्छा लगता है। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं, प्लेट में निकाल लेते हैं। और आप देख सकते हैं दोस्तों कबाब का जो कलर है वो काफ़ी अच्छा आया है और हम आपको एक तोड़ के भी दिखाते हैं, अंदर से भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये देखिए एकदम अंदर से सॉफ्ट लगेगा ये कबाब खाने में, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो आप लोग भी सोयाबीन के हेल्दी और टेस्टी कबाब की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। इस तरीके से बनाएंगे तो सभी को काफ़ी पसंद आएगा और हेल्दी भी होगा। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कॉमेंट कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।